हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्टिकल नंबर 4.2.2 Magnetic Field Lorentz Force के बारे में। तो अभी तक जो हमारा डिस्कशन रहा है, हमने देखा है कि करंट कैरिंग वायर और moving charges produce Magnetic Field, और ऑयस्टर एक्सपेरिमेंट से हमने इस बात को एक्सपेरिमेंटली देखा था। अब हम देखेंगे कि एक चार्ज है अगर इलेक्ट्रिक और Magnetic Field में, स्पेशली Magnetic Field में, तो उस पर लगने वाला फोर्स की वैल्यू को हम समझेंगे। तो देखते हैं इसे। Let us suppose that there is a point charge Q moving with the velocity v and located at R at, at a given time in presence of both electric and magnetic field. तो सपोज क्या है, there is a electric field. Suppose मैं इलेक्ट्रिक फील्ड को बनाता हूँ, देखो सपोज इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, ठीक है, एंड Magnetic Field को देखो, because this, this will be a three D diagram, तो Magnetic Field को मैं बनाऊंगा, तो मैं दूसरा कलर यूज़ करता हूँ Magnetic Field के लिए, और मैं बनाता हूँ Magnetic Field को ये, मतलब इसका मतलब क्या है, टूवर्ड्स द पेपर है ना, इनसाइड द प्लेन, ये Magnetic Field हो गई। तो Magnetic Field कहाँ हो गई, इनसाइड, और इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ है, अपवर्ड्स, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है, अपवर्ड्स है, ओके। और फिर उसके बाद, ठीक है, डायग्राम इतना क्लियर नहीं होगा क्योंकि ये थ्री डी डायग्राम है, ओके, फिर भी मैं ट्राई करूँगा कि आपको ये समझ में आए, ओके। और ब्लू कलर से मैं बना रहा हूँ चार्ज जो हमारा मूव कर रहा है, तो देखो चार्ज इन दोनों ही के परपेंडिकुलर, तो हमारे चार्ज है पॉजिटिव नेगेटिव, अभी पॉजिटिव की बात करेंगे तो ये क्या मूव कर रहा है, ये परपेंडिकुलर, किसके परपेंडिकुलर, इलेक्ट्रिक फील्ड के और Magnetic Field के परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, ओके। इलेक्ट्रिक फील्ड और Magnetic Field दोनों के ही परपेंडिकुलर मूव कर रहा है। तो इस पे लगने वाला फोर्स क्या होगा, अब देखो चार्ज है, ठीक है, और हम पढ़ चुके हैं पहले चैप्टर में, अगर there, there is a charge in electric field, कोई भी चार्ज होगा इलेक्ट्रिक फील्ड में, उस पर फोर्स क्या लगेगा, तो उस पर फोर्स लगेगा F is equal to Q E, okay, ये हम पढ़ चुके हैं। और अब हम बात करेंगे कि जो Magnetic Field है, Magnetic Field है वो भी क्या करेगा, वो भी इस चार्ज पे, इस चार्ज पे, लेकिन चार्ज कैसा है, मूविंग चार्ज पे ही फोर्स लगाएगा। मूविंग चार्ज पे क्यों, तो थोड़ा आप सोचोगे अगर, तो हमने देखा कि मूविंग चार्ज ही क्या कर रही है, Magnetic Field प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है। तो अगर स्टैटिक चार्ज है उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगी, Magnetic Field उस पर कोई फोर्स नहीं लगाएगा स्टैटिक पे, किस पे लगाएगा, only on moving charges. Reason क्या है, क्योंकि मूविंग चार्ज भी अपनी फील्ड प्रोड्यूस करेगी Magnetic Field, और ये जो जब दोनों फील्ड, ये Magnetic Field और जो चार्ज मूविंग चार्ज क्रिएट कर रहा है Magnetic Field इंटरेक्ट करेगी, तब उस पर फोर्स लगेगा, ठीक है। तो इस बात को समझना, फोर्स क्यों लगा ये भी देखो, Magnetic Field की वजह से फोर्स लगा तो लगा क्यों, क्योंकि वो भी Magnetic Field प्रोड्यूस कर रहा है मूविंग चार्ज, ठीक है। तो दोनों फील्ड इंटरेक्ट करेगी, इसीलिए, इसलिए क्या होगा, there will be a force on that due to both electric और मैग्नेटिक दोनों की वजह से। और इसके बारे में तो हम बहुत कुछ पढ़ चुके हैं इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स के बारे में, ठीक है। और हमें अभी फोकस करना है चैप्टर में मैग्नेटिक फोर्स को, कि Magnetic Field की वजह से जो फोर्स लग, लगता है उसके बारे में हमें ज़्यादा डिस्कस करना है। और इन दोनों को ही मिला के, इन दोनों को हम लॉरेंस फोर्स बोलते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, लॉरेंस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, दोनों की वजह से जो फोर्स लगता है। ओके, तो देखो the force on the electric charge Q due to both of them can be written as F is equal to Q E R, ठीक है। ई इज अ, ई किस पे डिपेंड कर रहा है, पोजीशन पे, इसलिए आर है, ठीक है। और Magnetic Field भी पोजीशन पे डिपेंड करेगा, फील्ड जो भी होगा पोजीशन पे डिपेंड करती है ना, अलग अलग पोजीशन पे अलग अलग फील्ड की वैल्यू होती है। तो क्यू ई, क्यू ई, ठीक है, इसके, इसको क्या लिखा है उन्होंने, एफ इज इक्वल टू जो फोर्स लग रहा है वो क्या है, क्यू ई, ठीक है। ये किसकी वजह से, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो फोर्स लग रहा है उस चार्ज पे। और साथ ही साथ अब इसको जो हम समझेंगे, हम जो Magnetic Field की वजह से फोर्स लग रहा है वो कितना होगा, वी क्रॉस बी, ठीक है, वी क्रॉस बी ये फोर्स लगेगा। इसको हम वापस समझेंगे, वी क्रॉस बी आर लिखना चाहिए अभी, और इसको एक्यूरेटली समझते हैं, ठीक है, पोजीशन पे भी डिपेंड करेगा। और वी क्या है, वेलोसिटी है चार्ज पार्टिकल की, और बी क्या है, Magnetic Field है। ओके, अब देखो, और इन दोनों को ही देखो, तो ये, ये हो गया force due to electric field और ये हो गया force charge particle magnetic field की वजह से। लेकिन ध्यान क्या रखना है, मूविंग चार्ज होगा तभी मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। Okay, this force was first given first by H A Lorentz based on the extensive experiments of Ampere and others. तो एच ए लॉरेंस ने दिया था, इसीलिए इनका नाम, इसी फोर्स का नाम लॉरेंस फोर्स रखा गया। You have already studied in detail the force due to electric field. If you look at the interaction with the magnetic field we will find the following feature. तो जो इंटरेक्शन है मूविंग चार्ज का, मूविंग चार्ज का इंटरेक्शन Magnetic Field से, उसके बारे में हमें पढ़ना है। तो देखो, it depends on Q V B. Q मतलब चार्ज ऑफ द पार्टिकल, ठीक है। अगर नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज होगा तो उन पे इंटरेक्शन अलग तरह से लगे, उन पे फोर्स की डायरेक्शन डिफरेंट होगी। ओके, वी वेलोसिटी, वेलोसिटी पे डिपेंड करता है ना, मैंने बताया ना मूविंग चार्ज है तभी फोर्स लगेगा, वरना नहीं लगेगा, कोई इंटरेक्शन नहीं होगा अगर वेलोसिटी नहीं है, मूव नहीं कर रहा है चार्ज। और magnetic field, obviously magnetic field पे तो डिपेंड करेगा ही इंटरेक्शन। ओके, Magnetic Field होगी तभी तो मूविंग चार्ज पे फोर्स लगेगा, ठीक है। तो force on a negative charge is opposite to that of a positive charge, है ना। तो नेगेटिव चार्ज पे फोर्स की डायरेक्शन पॉजिटिव चार्ज पे लगने वाले फोर्स की डायरेक्शन से ऑपोजिट होगी। सेकेंड पॉइंट को समझते हैं, the magnetic force Q V cross B includes a vector product of velocity and magnetic field. तो जो मैग्नेटिक फोर्स है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, हमने देखा था वो क्यू चार्ज पे, वेलोसिटी और बी पे, लेकिन वेलोसिटी और बी में क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट है। कहने का मतलब सपोज देखो, सपोज Magnetic Field इस डायरेक्शन में, ठीक है, अब इस डायरेक्शन में ले रहा हूँ Magnetic Field को, और जो वेलोसिटी हमारी मतलब चार्ज किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो जिस प्लेन में ये दोनों वेक्टर्स आ जाएंगे उसके परपेंडिकुलर इस प्लेन के, जिस प्लेन में ये दोनों है, आपने क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ा है इलेवन क्लास में, तो आपको ये बात समझ में आती है कि जिस प्लेन में ये दोनों वेक्टर्स हैं, Magnetic Field और स्पीड वेलोसिटी ऑफ जिसमें मूव कर रहा है वो मोशन है जिस, अ, डायरेक्शन में, जिस प्लेन में इस, अ, चार्ज का, उसके परपेंडिकुलर, उसके परपेंडिकुलर होगा क्या, हमारा मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन, ठीक है। यानी कि जो मैग्नेटिक फोर्स है इन दोनों के Magnetic Field और वेलोसिटी वेक्टर के परपेंडिकुलर है, ठीक है। इस बात को आपको समझना है, ठीक है। तो फोर्स कैसे लगेगा, परपेंडिकुलर लगेगा इस प्लेन के, Magnetic Field के और वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लगेगा, ठीक है। इस बात में ये डिफरेंट है किससे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में ऐसा नहीं था, ठीक है, उसमें तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लगता है या उसके ऑपोजिट लगता है, इसमें परपेंडिकुलर लग रहा है, ठीक है, उन दोनों की वेलोसिटी और Magnetic Field के डायरेक्शन के। The vector products makes the force due to magnetic and field vanish become zero if velocity and magnetic field are parallel और एंटी पैरेलल, ठीक है। तो ये बात भी आपको पता है, है ना। क्रॉस प्रोडक्ट अगर आप देख, देखते हो तो we cross we है तो ना V B sine theta, sine theta, और साइन थीटा मतलब अगर थीटा कितना हो जाए, 90 हो जाए, मतलब अगर ये, ये दोनों वेलोसिटी, तो जिस डायरेक्शन में Magnetic Field है अगर उसी डायरेक्शन में हमारा वे-, चार्ज मूव कर रहा है, बात को समझना है इसको कि जिस डायरेक्शन में हमारा Magnetic Field है उसी डायरेक्शन में अगर चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है तो उस पर कोई फोर्स लगेगा, तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगा, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट क्या हो जाएगा इसमें, जीरो हो जाएगा। ओके, इसके एंटी पैरेलल भी sine one eighty is also zero, तो इसके एंटी पैरेलल भी अगर मूव कर रहा है ऑपोजिट डायरेक्शन में तब भी क्या होगा, तब भी फोर्स जीरो लगेगा, ठीक है। तो यानी कंडीशन क्या है फोर्स लगने की, तो ये एंटी पैरेलल और पैरेलल नहीं होना चाहिए। डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में ये मूव कर रहा है पार्टिकल वो Magnetic Field के डायरेक्शन में या उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव नहीं करना चाहिए, ठीक है, तभी इस पर फोर्स लगेगा। अब देखो, the force act in a direction perpendicular to the both velocity and the magnetic field, ये मैंने आप, अभी आपको एक्सप्लेन किया। इट इस direction is given by the screw rule और right hand rule for vector product as illustrated, है ना। और वेक्टर प्रोडक्ट और स्केलर प्रोडक्ट आपने देख चुके हो, तो इसमें बहुत अच्छे से डायग्राम दिया है ना, इसको देख सकते हैं हम। तो देखो बी ये रहा Magnetic Field, ओके, और वेलोसिटी ये रहा, ठीक है। तो we cross B है तो क्या करेंगे आप, क्या कर सकते हो, स्क्रू रूल से जा सकते हो या फिर थंब रूल से, राइट हैंड थंब रूल। तो क्या करोगे, अपने फिंगर्स को कहाँ कर्ल करोगे, वी से बी की तरफ, ठीक है, वी से बी की तरफ कर्ल करोगे, और थंब, थंब आपका जैसे डायग्राम में दिख रहा है वी से बी की तरफ ध्यान रखना, यानी कि इस, इस केस में क्या आ रहा है, देखो we cross B, तो ये, आ, ये एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है ना, तो एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है, यानी कि थंब अपवर्ड ऊपर की डायरेक्शन में पॉइंट करेगा, तो फोर्स की डायरेक्शन ऊपर हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते हो ये। नाउ Third point is the magnetic force is zero if charge is not moving, ठीक है, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो अब चार्ज ही मूव नहीं कर रहा है तो मूविंग चार्ज बहुत नेसेसरी है। अगर मूविंग चार्ज स्टैटिक चार्ज है उसमें मैग्नेटिक फोर्स लगेगा तो नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा, मैंने रीज़न बताया आपको, है ना, क्योंकि उसकी खुद की Magnetic Field ही नहीं होगी तब, तब फोर्स इंटरेक्शन ही नहीं होगा दोनों फील्ड्स में, ठीक है, तब फील्ड ही नहीं है उसकी, तब तो कंडीशन क्या है, it should be moving, only a moving charge feel the magnetic force. और मैं क्वेश्चन अगर आपसे पूछूँ बहुत सिंपली कि क्या वो स्टैटिक चार्ज पे इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा, तो बिल्कुल लगेगा, है ना। चार्ज स्टैटिक हो या मूविंग हो उसमें इलेक्ट्रिक फोर्स तो लगता है, लेकिन मूविंग चार्ज पे ही मैग्नेटिक फोर्स लगता है। इसके बाद देखते हैं इसमें the expression for the magnetic force help us to define the unit of magnetic field. If one takes Q, F and V all to be unity in the force equation, F is equal to Q cross B Q V B sine theta. Okay, अगर हम इससे क्या डिफाइन कर सकते हैं, देखो अब, अब हम Magnetic Field को, Magnetic Field को डिफाइन कर सकते हैं इस इक्वेशन से, फोर्स की इक्वेशन से, ठीक है। मैग्नेटिक फोर्स से हम Magnetic Field को डिफाइन कर सकते हैं कैसे, तो क्या कर लो, सबको यूनिटी ले लो, मतलब charge one, okay, velocity one metre पर सेकेंड, ठीक है, और इसके बाद फोर्स भी सपोज वन न्यूटन लग रहा है, तो अगर एक चार्ज है, ठीक है, पहले इस इक्वेशन को ऐसे लिख लेता हूँ, B is equal to F upon Q V, है ना, और साइन थीटा भी हम वन ले लेंगे, अभी देखेंगे उसको कैसे, है ना, वो नाइन्टी हो जाएगा तो परपेंडिकुलर हो जाएगा वी और बी। तो देखो अगर एक चार्ज है, चार्ज जिस कितना one newton, one coulomb, okay, one coulomb charge move कर रहा है, ठीक है, और इस पे एक Magnetic Field में मूव कर रहा है वन कूलम चार्ज, और इसकी स्पीड कितनी है वन मीटर पर सेकेंड, वन मीटर पर सेकेंड से एक वन कूलम चार्ज मूव कर रहा है, कैसे, परपेंडिकुलर Magnetic Field के, तभी तो साइन नाइन्टी, साइन थीटा जीरो होगा परपेंडिकुलर Magnetic Field के। तो अगर इस पे फोर्स वन न्यूटन लग रहा है, ठीक है, वन न्यूटन लग रहा है, तब हम बोलेंगे कि Magnetic Field क्या है, वन यूनिट, वन ऐसा यूनिट है, ठीक है। अभी आप देखेंगे Magnetic Field की यूनिट, ठीक है, टेस्ला होगी, तो उसको अब आगे देखेंगे, लेकिन अभी के लिए फिर से बता रहा हूँ मैंने क्या बोला। अगर एक charge one coulomb charge, one unit charge one metre पर सेकंड की स्पीड से मूव कर रहा है परपेंडिकुलर Magnetic Field के, और उस पर वन न्यूटन फोर्स लग रहा है, तब हम बोलेंगे कि जो Magnetic Field है वो कितनी है, वन ऐसा यूनिट या फिर वन टेस्ला, ठीक है। अब देखो तो इससे हमने डिफाइन कर दिया, तो यही चीज़ यहाँ लिखी है। नाउ डायमेंशनली अगर इसकी डायमेंशन देखिए, we have magnetic dimension of magnetic field is F, dimension of F upon Q V. तो इसकी डायमेंशन हम फाइंड आउट करेंगे तो कितनी आ जाएगी dimension, that will be newton second coulomb metre. Okay, ये डायमेंशन आ जाएगी इसकी, हम फाइंड आउट करेंगे इसकी तो हमें डायमेंशन मिल जाएगी। इसके बाद देखो तो फोर्स की डायमेंशन देखो क्या होती है, फोर्सेस, अ, डायमेंशन अगर देखें तो M L T minus two and charges, charges current into time, ठीक है, तो that is ampere into T and velocity is L T minus one, ठीक है।
तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो डायमेंशन जो आ जाएगी एम एम और उसके बाद ओके एल एल ज़ीरो हो जाएगा, ओके एल ज़ीरो आ जाएगा एंड उसके बाद इसमें एम्पियर ए माइनस, पहले टी ले लेते हैं, टी माइनस वन और जो एम्पियर है वो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। तो Magnetic Field के डायमेंशन वैसे आगे भी देखना है हमें, तो ये हो जाएगी। एक बार इसे चेक कर लेना, ठीक है। मैंने कैलकुलेशन तो वैसे सही की है, फिर भी आप इसे चेक कर लेना कि ये सही निकाला है कि नहीं मैंने। तो डायमेंशन ये है और इसकी यूनिट मैंने बताया टेस्ला हो जाएगी, या नहीं तो न्यूटन पर सेकंड कूलम मीटर, ठीक है, न्यूटन सेकंड पर कूलम मीटर यहीं से आ जाएगा ना, फोर्स और क्यू वी से ना। फोर्स की यूनिट देखो क्या होती है, newton, okay, and charge is coulomb and velocity is metre per second, तो सेकंड ऊपर चला गया तो यहाँ से आया। Now this unit is called the tesla, named after Nikola Tesla. Nikola Tesla के नाम पे रखा है, तो सबको पता है निकोला टेस्ला कौन थे, ठीक है, तो मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। Tesla is a rather large unit, लोग टेस्ला एक बहुत बड़ी यूनिट है, तो इसलिए smaller unit non non S I, तो एस आई यूनिट तो टेस्ला, लेकिन बहुत बड़ी यूनिट है, इसलिए हम क्या यूज़ करेंगे, गॉस भी, है ना, गॉस स्मॉलर यूनिट है जो एस आई नहीं है लेकिन, और कितना होता है gauss, one gauss is ten to the power minus four tesla, ठीक है, इतना यह Magnetic Field की यूनिट है। It is also often use, तो गॉस को हम यूज़ करते हैं बिकॉज ये क्योंकि टेस्ला बड़ी यूनिट हो गई। तो earth magnetic field is about three point six into ten की पावर माइनस फाइव टेस्ला, तो अर्थ की Magnetic Field कितनी है, इतनी Magnetic Field अर्थ की, ओके। और इसमें अलग अलग Magnetic Field की रेंज दी है, जैसे कि surface of a neutron star, तो कितना सर, न्यूट्रॉन स्टार के सरफेस में कितना Magnetic Field की मैग्नीट्यूड है, ten to the power eight tesla. Typical large field in a laboratory में one tesla, okay. Near near small bar magnet ten to the power minus two tesla, on the earth surface ten to power minus five tesla, human nerve fibre ten to power minus ten tesla, interstellar space ten to power minus twelve. ये फैक्ट्स है जो आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे current magnetic force on a current carrying conductor.